Hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. इस वीडियो में नेवी एमआर 13 जुलाई थर्ड शिफ्ट का रिव्यू करेंगे। मैंने आपको एक पैटर्न बताया था कि फर्स्ट शिफ्ट में इजी पेपर आ रहा है, सेकंड शिफ्ट में इजी टू मॉडरेट आ रहा है और थर्ड शिफ्ट का जो पेपर है वो हार्ड लेवल का आ रहा है। हार्ड लेवल का मतलब ये होता है कि लगभग 10 से 15 क्वेश्चन ही बन रहे हैं 50 में से। ये पैटर्न आज टूटा है, थर्ड शिफ्ट में उतना हार्ड पेपर नहीं आया है जितना कल हार्ड पेपर आया था। भले आप कमेंट बॉक्स में रोना धोना मचाओ, लेकिन मैंने पेपर भी मतलब मैंने क्वेश्चंस भी देखे, स्टूडेंट से बात भी करी है। आज का थर्ड शिफ्ट का जो क्वेश्चन था वो उतना हार्ड नहीं था जितना कल पूछा गया था। कल के जो स्टूडेंट्स हैं वो रो रहे थे कि भैया 10 से 12 नंबर ही बन रहे और मैं फेल हूँ। और मैंने भी आपको वीडियो बना के दिखाया था, लगभग 10 क्वेश्चन ही आपको बताए थे, इससे ज़्यादा पता ही नहीं लगे थे। और यूट्यूब पे भी आपने देखा होगा कल का थर्ड शिफ्ट का रिव्यू आपको नहीं मिला था क्योंकि पेपर टफ था, किसी ने क्वेश्चन बताए नहीं थे। लेकिन आज का थर्ड शिफ्ट का रिव्यू आया है, लगभग 20 क्वेश्चन तो स्टूडेंट्स ने बताए हैं। आज का जो साइंस था वो बहुत हार्ड था, लेकिन जीके जो था वो हमारी पीडीएफ से आया हुआ है। अगर आपने पीडीएफ को लिया था, अच्छे से तैयार किया है, तो कम से कम 20 में से 15 से 16 क्वेश्चन आपको ई बुक से ही मिल गए डायरेक्टली। मैं आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, इंडिया गेट कहाँ पर है? Where is India Gate? New Delhi में है। अब इंडिया गेट था या फिर गेटवे ऑफ इंडिया था, ये आप कंफर्म कर लो। मुझे स्टूडेंट ने बताया कि इंडिया गेट पूछा गया था। ब्राज़ील की राजधानी क्या है? What is the capital of Brazil? ये देखिए पहले भी पूछा गया था, दोबारा रिपीट हुआ, इसीलिए कहते हैं कि रिव्यू देखा करिए। ब्राज़ील की राजधा-, राजधानी आपने ऑलरेडी तैयार कर रखी है, ब्रासीलिया है। एक क्वेश्चन पूछा गया, नॉर्वे की राजधानी क्या है? What is the capital of Norway? तो नॉर्वे की जो राजधानी है वो है ओस्लो, एज it is यही पूछा गया। देखिए लैंग्वेज से क्वेश्चन आ रहा है, इजिप्ट की भाषा क्या है? What is the language of Egypt? तो इजिप्ट की जो भाषा है वो अरबी है। लैंग्वेज चैप्टर मैंने थोड़ा सा कम फोकस किया, हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है, नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखूँगा। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, आयरन लेडी किसे कहा जाता है? Who is called iron lady? Indira Gandhi को आयरन लेडी कहा जाता है, ये क्वेश्चन था। ये देखिए क्वेश्चन रिपीट हुआ दोबारा। राष्ट्रगान की रचना किसने की है? Who has compose the national anthem? Rabindranath Tagore ji ने, ये क्वेश्चन पूछा गया था। कल थर्ड शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चन थे, ऐसे क्वेश्चन के लिए स्टूडेंट तरस रहे थे, पूरे पेपर में 30 मिनट में 10 से 12 क्वेश्चन वो कर पाए थे। आज देखिए इतने आसान क्वेश्चन भी पूछे गए थे। जैसे ये देखिए क्वेश्चन रिपीट हुआ दोबारा, अशोक चक्र में कितनी तीलियाँ होती हैं? How many spokes are there in Ashoka Chakra? 24 तीलियाँ होती हैं। ये था आसान कि नहीं था? एट्थ नंबर देखिए, एशिया और यूरोप को अलग करने वाला पर्वत कौन सा है? Which mountain separates Asia and Europe? तो एशिया और यूरोप को अलग करने वाला जो पर्वत है वो है आपका यूराल। ये क्वेश्चन था। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा गया था कि नमक मार्च का दूसरा नाम क्या है? What is the other name of salt march? तो नमक मार्च का जो दूसरा नाम है वो है Dandi March, ये क्वेश्चन पूछा गया था। मिट्टी से रिलेटेड क्वेश्चन था कि लाल मिट्टी का जो लाल रंग है वो किसके कारण होता है? What causes the red colour of red soil? तो आयरन ऑक्साइड के कारण लाल मिट्टी जो है इसका कलर लाल होता है। तो ये देखिए दस क्वेश्चन थे जो आपके थर्ड शिफ्ट में पूछे गए। कल ऐसे क्वेश्चन नहीं थे। एलेवेंथ नंबर देखिए, ईद उल फितर का क्या अर्थ है? What is the meaning of Eid ul Fitr? तो रमज़ान का उपवास तोड़ना ये ऑप्शन में था और यही इसका राइट आंसर होगा। ट्वेल्थ नंबर देखिए, प्रकाश संश्लेषण की खोज किसने करी पूछा गया था। Who discovered photosynthesis? तो प्रकाश संश्लेषण की खोज करी इंजन हाउस ने। जन इंजन हाउस ये इनका पूरा नाम है। तो इन्होंने प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस की खोज करी थी। आगे देखिए, थर्टींथ नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई? When was the Brahmo Samaj founded by Raja Ram Mohan Roy? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय द्वारा सन 1828 ईस्वी में करी गई थी। फोर्टीन नंबर देखिए, सबसे नवीनतम उच्च न्यायालय कौन सा है? Which is the newest high court? देखिए सेम यही क्वेश्चन मैं यूट्यूब के लिए सेलेक्ट कर रहा था या फिर आई थिंक टेस्ट सीरीज के लिए सेलेक्ट कर रहा था, लेकिन मुझे लगा ये न्यायालय वगैरह ये नेवी में क्यों पूछेगा, एसएससी वगैरह पूछ सकता है, और इसलिए मैंने क्वेश्चन नहीं रखा था और ये क्वेश्चन पूछा गया था। सबसे नवीनतम उच्च न्यायालय जो है ये आपका आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय है। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत आसान क्वेश्चन था कि अंतरिक्ष विज्ञान के जनक कौन है? Who is the father of space science? Right answer Vikram Sarabhai. Sixteenth number देखिए, अरब सागर की रानी किस पोर्ट को कहा जाता है पूछा गया था। Which port is called the queen of Arabian sea? तो कोच्चि पोर्ट को अरब सागर की रानी कहा जाता है, अरेबियन सी कहा जाता है, क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन था। आगे देखिए क्वेश्चन सेवनटीन्थ नंबर, मोहिनी अट्टम का संबंध किन देव, किस देवता से था? Mohini Attam is related to which god? तो भगवान विष्णु से संबंध है मोहिनी अट्टम का, एज इट इज़ क्वेश्चन करवाया है। देखिए जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, यूट्यूब पे मैंने एक वीडियो में गोल्डमैन पुरस्कार करवाया है, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? In which field is the Goldman prize given? तो गोल्डमैन जो अवार्ड है, गोल्डमैन जो प्राइज़ है, ये आपका पर्यावरण इन्वायरमेंट के क्षेत्र में दिया जाता है। ये अठारह क्वेश्चन थे। एक और देखिए नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन करेंसी से पूछा गया था कि न्यू शेकेल किससे संबंधित है या फिर किसकी मुद्रा है? Whose currency is the new shekel? तो न्यू शेकेल आपकी इसराइल से संबंधित है, इसराइल की करेंसी है। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। तो आज देखिए थर्ड शिफ्ट में उन्नीस क्वेश्चन पता लगे हैं। कल मैंने आपको करवाए थे, कितने करवाए थे? दस क्वेश्चन करवाए थे, और उन्नीस में भी कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो कंफर्म नहीं थे, मुझे छोड़ने पड़े। लगभग तेईस से चौबीस क्वेश्चन पता चल गए थे। कुछ स्टूडेंट ने बताया कि भैया हमने तीस प्लस अटेम्प्ट किया और ऑलमोस्ट सही करके आए हैं। एक स्टूडेंट ने बताया कि पेपर अच्छा था, पैंतीस प्लस अटेम्प्ट किए हैं। एक स्टूडेंट ने, गर्ल स्टूडेंट ने पच्चीस प्लस अटेम्प्ट किए हैं, पच्चीस नहीं सत्ताईस क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, और सत्ताईस में से उसने बताया कि बीस क्वेश्चन आपकी पीडीएफ, वीडियोज़ और टेस्ट सीरीज से था। तो भैया यार दो सौ रुपये का पीडीएफ आपको दिया था, और दो सौ रुपये में पचास में से अगर पच्चीस क्वेश्चन भी आपको मिल रहा है, देखिए शिफ्ट शिफ्ट फर्स्ट में तो लगभग पैंतीस से चालीस क्वेश्चन मिल रहा है पीडीएफ ई बुक वगैरह से और टेस्ट सीरीज और वीडियो से, और शिफ्ट शिफ्ट टू में लगभग बीस से पच्चीस मिल रहा है है ना। शिफ्ट थ्री में कल तो नहीं मिला था लेकिन आज मिला है। मैं खुद ही कहता हूँ कि पंद्रह क्वेश्चन कम से कम मिला है जो हमारी ई बुक में या वीडियो में है या फिर टेस्ट सीरीज में है। तो ठीक है यार, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। यहाँ लोग महीनों तैयारी करते हैं, हज़ारों रुपए महीने का फ़ीस देते हैं, कोचिंग जाते हैं और महीनों साल साल भर पढ़ते रहते हैं, फिर भी एग्ज़ाम नहीं निकल पाता है। यहाँ हम आपको दो सौ रुपये का पीडीएफ देते हैं और कहते हैं कि पढ़ो इसको। चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था जब पीडीएफ आपको दी थी एग्ज़ाम से पहले कि इस पीडीएफ पे भरोसा करना, इस पीडीएफ को पढ़ना, इसी से पेपर आएगा, है ना। अभी भी आपके पास है, कल आपका एग्ज़ाम है, तैयार करना अच्छे से, अभी परसों भी एग्ज़ाम है, उसी को आप रिवाइज़ करना, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, बस यही था रिव्यू। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।